क्लियर सर? देखो आपके सामने एक क्वेश्चन है सिंपल सा, इस क्वेश्चन को क्यों कराया जा रहा है, नहीं कराया जा रहा है, वो सारी बातें करेंगे। सिर्फ एक कॉन्सेप्ट कराने के लिए फिर मैं ये क्वेश्चन होमवर्क में दे दूंगा। ये क्वेश्चन के सिर्फ मैं एडजस्टमेंट करूंगा। अब देखो थोड़ा सा आपको कॉन्सेप्ट तो पता चल गया क्या डेबिट करना है क्या क्रेडिट करना है। अगर मैं एडजस्टमेंट आपको समझा दूं कि इसका मतलब ये है तो आप आराम से कर लोगे उसको, ठीक है ना, तो आराम से हो जाएगा। पहले मैं कुछ क्वेश्चंस पूछना चाहूंगा आपसे, आप मुझे बताइएगा। मैं आपके सामने एक बैलेंस शीट बनाता हूं और ये चीजें समझने वाली है, ये चीजें समझोगे तभी वहीं समझ पाओगे, नहीं तो नहीं समझ पाओगे। ये आपके सामने मैंने एक बैलेंस शीट बनाया, ये बन गया बैलेंस शीट, लायबिलिटी एसेट, ठीक है। मैंने लिखा फिक्स एसेट्स 20 लाख, share capital 10 lakh, debenture 10 lakh, total 20 lakh और 20 लाख। मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहता हूं, मेरे बिजनेस के अंदर शेयर कैपिटल देखो लाइबिलिटी साइड में दिखाते हैं, लेकिन जो लाइबिलिटी शेयर कैपिटल होता नहीं है नॉर्मली, मतलब दिखाते लाइबिलिटी साइड में है क्योंकि ऑनर फंड होता है ये। इसके अलावा शेयर कैपिटल को छोड़कर, ठीक है, मैं जब आप आ, एक और पॉइंट लिख देता हूँ, चलो इसको थोड़ा सा, चलो यही रहने दो। शेयर कैपिटल के अलावा बताओ मेरे फर्म में, मेरे बिजनेस में, मेरे कंपनी में कितनी लाइबिलिटी है, बताइए मेरे पास कितनी लाइबिलिटी है। शेयर कैपिटल के अलावा बताइए मेरे पास कितनी लाइबिलिटी है। कमेंट में भी बताएंगे सभी बच्चे फटाफट, कितनी लाइबिलिटी है। शिखा का, शिखा का कहना है sir 10 lakh. Sir class start कब हुई? अभी हुई है जस्ट, पहला पॉइंट मैंने डिस्कस किया है। तो ये 10 लाख की लाइबिलिटी है, तो मैक्सिमम बच्चे बोल रहे हैं 10 लाख। मैंने नीचे लिखा आउटस्टैंडिंग सैलरी रुपीस 2 लाख, मैंने नीचे लिखा आउटस्टैंडिंग सैलरी रुपीस 2 लाख। तो अब बताना मेरे बैलेंस शीट में मेरी लाइबिलिटी कितनी है, मेरे बैलेंस शीट में मेरी लाइबिलिटी कितनी है बताइए।
सभी बच्चों का कहना है बारह लाख। ठीक है, आप कह रहे हो सर बारह लाख की लाइबिलिटी है, करेक्ट। अब मैं एक क्वेश्चन और ऐड करना चाहूंगा कि आउटस्टैंडिंग लाइबिलिटी, आउटस्टैंडिंग जो था सैलरी नॉट पेड एनीथिंग, हमने आउटस्टैंडिंग सैलरी को, शिवम का जवाब है सर अभी दस लाख की लाइबिलिटी है, सिकता का जवाब है सर दस लाख की है, और बाकी बच्चे बारह दे रहे हैं। अब मैंने बोला कि मेरा जो आउटस्टैंडिंग सैलरी है अब उसको पेमेंट नहीं करना, समझना बात को। तो अब बताओ रिकंस्ट्रक्शन में इसकी जनरल एंट्री क्या होगी। आउटस्टैंडिंग सैलरी ये था, मैंने नीचे एक लाइन और ऐड कर दिया कि इस आउटस्टैंडिंग सैलरी को हम पेमेंट मतलब कि उसको देने की जरूरत नहीं है। तो स-, तो सबसे पहले आपको बताना है कि आउटस्टैंडिंग सैलरी जो देने की मुझे जरूरत नहीं है, तो मेरे यहाँ फायदा या नुकसान बता दो, फायदा या नुकसान। शिवम का कहना है नो ट्रीटमेंट, नो ट्रीटमेंट। सभी बच्चे जवाब दीजिए, नो ट्रीटमेंट, नो एंट्री या प्रॉफिट, प्रॉफिट फायदा, no profit no loss Shivam. चलो इसका सही आंसर है, अब ध्यान से सुनिएगा, अगर ये मेरा लाइबिलिटी होता आउटस्टैंडिंग, तो इस लाइबिलिटी को मैं यहां क्यों दिखा रहा हूं, मुझे दिखाना पड़ता यहां। जब तक आपके बैलेंस शीट के अंदर ना आ जाए तब तक वो लाइबिलिटी माना ही नहीं जाता, पहला पॉइंट याद रखना, ठीक है। जब तक बैलेंस शीट के अंदर आ ना जाए, तो अब जब मैंने ये बैलेंस शीट के अंदर है या बाहर है, तो ये लाइबिलिटी है ही नहीं, पहली पॉइंट। जो बच्चे बारह लाख कह रहे थे गलत जवाब है, लाइबिलिटी दस लाख ही है। दूसरा, जब ये लाइबिलिटी ही नहीं है और मैं बोल दूं कि इस लाइबिलिटी को पेमेंट नहीं करना है, तो यहाँ कोई फायदा ही नहीं हुआ। मैं पहले भी मान रहा था कि मेरी लाइबिलिटी नहीं है और अब भी मैं इस लाइबिलिटी की पेमेंट कर ही नहीं रहा, तो इसमें no profit no loss no any entry no treatment. तो यानी सर मैं समझाने की आपको कोशिश कर रहा हूं कि अगर बैलेंस शीट के अंदर आइटम होगा और वो आइटम घटने और बढ़ने से रिलेटेड जानकारी देता है तो वहां पे प्रॉफिट या लॉस हो सकता है, और वो बैलेंस शीट के अंदर है ही नहीं और उस आइटम के लिए बारे में बोले कि ये चीजें कैंसिल हो गई, इस चीज को ऐसे करना है, तो उसमें नो प्रॉफिट नो लॉस की एंट्री चली जाती है। हाँ, लेकिन मैं कहता कि मैं इसको पेमेंट करना चाहता हूं, मैं इसको पेड कर रहा हूं, तो नुकसान जरूर हो जाता है, क्योंकि मेरे पास बैलेंस शीट में ये लाइबिलिटी था ही नहीं और आप इसकी पेमेंट करने की बात कर रहे हो, तो नुकसान जरूर हो जाता हमारा। चलिए अब आइए इस क्वेश्चन पे।
पहला है हमारा adjustment number one, reduce equity share by 90, यानी नब्बे रुपए से कम हो जाएगा, बचेगा कितने का, दस रुपए का। Reduce eight percent preference share by sixty, साठ से कम हो जाएगा, बचेगा चालीस का। ये दोनों एंट्री सभी को समझ में आ रहा है। इसके बाद reduce ten percent debenture by twenty percent, बहुत सिंपल है, जितना भी डिबेंचर उसको बीस परसेंट से रिड्यूस कर देंगे। इसके बाद कहता है reduce claim of the trade creditor by one fourth, ये भी समझ में आ गया, वन फोर्थ का मतलब पच्चीस परसेंट से ही कम हो गया, तो बिल्कुल सिंपल सिंपल एंट्री है। Reduce machinery to two one fifteen lakh, यानी अब जितने का भी मेरा प्लांट मशीनरी था, आप देखेंगे क्वेश्चन में मशीनरी पच्चीस का था, अब पंद्रह का रह गया है, अब पंद्रह का रह गया, तो दस का नुकसान है यहाँ पे, है ना। Reduce inventory by five lakh, तो इन्वेंट्री फाइव लाख, तो ये घट गया पांच लाख रुपए से। कह रहे हैं बच्चे क्लियर नॉट प्रॉपरली। अब देख लीजिए आप, इसके बाद क्या कहता है, राइट ऑफ इंटेंजिबल एसेट्स, ये भी पता है आपको कैसे करना है। प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स, ये भी पता है, डेटर कम हो जाएगा, इंटेंजिबल एसेट्स के अंदर सब कुछ आ जाएगा, goodwill, patent, copyright. Raise rate of preference nine percent and two point five percent, एक ये एडजस्टमेंट है, बच्चे बोलते हैं सर इसका क्या करें, इसमें कुछ भी नहीं होगा, नो प्रॉफिट नो लॉस होगा, क्योंकि पहले हमारा जो डिबेंचर दस था, अब कर दोगे आप इसकी एंट्री, जैसे दस परसेंट वाला डिबेंचर है तो दस परसेंट वाला डिबेंचर और खत्म करके यहाँ पे ट्वेल्व, ट्वेल्व पॉइंट फाइव, क्योंकि कहता है कि रेज बाय, तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट डिबेंचर करना है, यहाँ फायदा नुकसान कुछ भी नहीं हुआ। देखिए पहले समझ में आया ये। अगली एंट्री कहता है कि arrear of preference share dividend are cancel. अब बताना मुझे, अगर प्रेफरेंस शेयर का डिविडेंड एरियर है यानी लाइबिलिटी है, तो बैलेंस शीट के अंदर पहले चेक करना होगा कि है नहीं है। हम कैसे कंपेयर कर रहे हैं, ये है, ये हो गया, ये हो, ये हो गया, ये है, ये हो गया, इस हिसाब से हम कैंसिलेशन कर रहे हैं। अब हम arrear of preference share dividend देखें, ये तो एसेट्स है, आउटस्टैंडिंग लाइबिलिटी है ये तो, मतलब कहीं भी है क्या, कहीं नहीं है। और क्वेश्चन में है ही नहीं, हम मान ही नहीं रहे कि प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड को पेमेंट करेंगे, और ये बोल रहा है कि उसको जो डिविडेंड देना था उसको क्या कर दो आप, कैंसिल कर दो उसको आप। तो बताओ इसकी कोई एंट्री होगी क्या? तो जवाब है इसकी एंट्री नहीं होगी। जो मैंने अभी आपको बात समझाया है सिर्फ इसलिए समझाया है कि अगर कोई लाइबिलिटी हमारे बैलेंस शीट में एग्जिस्ट करता है, उससे रिलेटेड कुछ दे रखा हो तो उसमें हम कंपैरिजन कर सकते हैं। अगर ऐसा कोई लाइबिलिटी जो सिर्फ एडजस्टमेंट में है, मान लो मैं बोलता इस एरियर को हम पेड करेंगे, यानी सर पहले लाइबिलिटी तो था नहीं, अब इस लाइबिलिटी का पेड कर रहे हो तो नुकसान है आपका। फिर हो जाएगा रिकंस्ट्रक्शन टू बैंक, ठीक है ना। अब सर चार साल का बोल रहा है तो सिंपल सी बात है, आठ परसेंट है, ए, चौ, आपका चौदह लाख है तो आठ परसेंट निकाल लोगे किसका, चौदह लाख का, और कितने साल के लिए, चार साल का ये एरियर आ जाएगा। अगर पेड करने के लिए कहता तो हम उसकी एंट्री करते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन में कुछ नहीं बोला हुआ है। अब मान लो क्वेश्चन में कहता है कि आधा पेड करते हैं, आधा आधा पेड कर रहे हैं, तो बताओ प्रॉफिट होगा या लॉस होगा? तब भी लॉस ही होगा, क्योंकि भैया हमें पेमेंट करना ही नहीं था और उस चीज की हम पेमेंट करने जा रहे हैं, तो भी क्या माना जाएगा आपका, लॉस माना जाएगा, लॉस माना जाएगा, ठीक है। तो इसका हाँ डिबेंच, ये मैं डिबेंचर ये रहा। अब एट परसेंट प्रेफरेंस शेयर है, इसको चेंज करके नाइन परसेंट कर दिया उसने, तो एक करेंगे हम पहले वाले प्रेफरेंस शेयर को और टू बस नाइन परसेंट प्रेफरेंस शेयर। इसमें फायदा नुकसान नहीं है, वो सिर्फ अपना रेट बदलना चाह रहे हैं बस। और जो प्रेफरेंस शेयर या डिबेंचर रिड्यूस हुआ वो तो पहले एंट्री हो चुकी है। जो हमारा एट परसेंट रिड्यूस करने के बाद अमाउंट है वो आएगा। सपोज करो आपका पहले कह दिया रिड्यूस प्रेफरेंस शेयर बाय सिक्सटी, यानी फोर्टी का बच गया, तो आपका चौदह लाख का फोर्टी परसेंट निकाल लो, चौदह लाख का यानी पांच साठ, तो ये एंट्री अब पांच साठ से होगा ना कि चौदह लाख से, ठीक है। सर अगर नॉट पेड है तब नो ट्रीटमेंट होगा ना? बिल्कुल, अगर पेमेंट ही नहीं करना तो हमारी लाइबिलिटी भी नहीं थी, नहीं पेमेंट किया तो नो ट्रीटमेंट। क्या? बिल्कुल, discount of issue of debenture है, मतलब बीस परसेंट का हमने डिस्काउंट दे दिया, हाँ ठीक है। Assume the that duly complies all proposal got sanction, pass journal entry and company post reconstruction balance sheet. तो रिकंस्ट्रक्शन बैलेंस शीट बनाना है और write off building to the extent of balance reconstruction account. एक ये बड़ी प्यारी लाइन गई है, ये वाली लाइन, यानी बिल्डिंग को भी कम करो लेकिन उतना ही बिल्डिंग को कम करो जितनी जरूरत पड़े। तो अब यहां पे पता है प्रॉब्लम क्या क्रिएट होगा? यहां पे प्रॉब्लम क्रिएट होगा जब हम रिकंस्ट्रक्शन बनाएंगे ना, तो हमारा इस साइड बैलेंस आ रहा होगा, इधर आएगा तो हम तो सिंपल कैपिटल रिजर्व कर देते हैं। अब किधर भी बैलेंस आ जाए, कहता है कि जो भी रिकंस्ट्रक्शन में आएगा, अगर इधर बैलेंस आ रहा है तो कैपिटल रिजर्व मत लिखना, बिल्डिंग लिखना, और इधर बैलेंस आ रहा है तब भी क्या लिख देना, बिल्डिंग। इसका कहने का मतलब ये है, लेकिन जो बैलेंस आएगा वो लिखना पड़ेगा। समझ में आया?
कैपिटल रिजर्व नहीं आएगा इसमें, ठीक है। तो आपको कैपिटल रिजर्व की भी एंट्री नहीं मिलेगी। तो एक बार फटाफट से सर वाइंड अप कर देंगे सर, आज ये आज नहीं होगा, सरेंडर वाले कुछ बच्चे कह रहे थे सरेंडर वाला टॉपिक करा के कर देंगे और बाकी प्रीवियस रिकॉर्डेड जो कर रखी है वो डालेंगे। तो एक बार फटाफट से क्या आप इसकी जर्नल एंट्री कर सकते हो? अगर मैं आपको सेल्फ करने के लिए दूं, दूं जर्नल एंट्री और बैलेंस शीट तो बाद में बनाना है, जर्नल एंट्री और क्या करने के लिए मैं आपको दूं जर्नल एंट्री के साथ साथ आपको रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट, स्पेशली मेरा फोकस है रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट बनाने पे, तो क्या आप कर पाओगे अभी या मैं जर्नल एंट्री करके दिखाऊं? कर लोगे? फटाफट से जर्नल एंट्री रिकंस्ट्रक्शन करो, क्योंकि नहीं तो ये एडजस्टमेंट आपका पेंडिंग रह जाएगा और मैं अच्छे से जानता हूं ये आपका डाउट में आ जाएगा। तो अभी मुझे ये करके दिखाओ इसका फटाफट जर्नल एंट्री और रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट, फिर मैं आपको सिर्फ रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट बना के दिखा दूंगा और अपने जर्नल एंट्री को मैच कर लोगे। आपको 10 मिनट देते हैं, फटाफट से एंट्री करो, रफली एक एंट्री करके फटाफट बना लो। सर रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट में बैलेंसिंग फिगर लाइबिलिटी साइड आ रही है, लाइबिलिटी साइड नहीं होगा वो क्रेडिट साइड होगा, तो क्रेडिट साइड में बिल्डिंग लिख के मैच करो उसको, यही बताना था मुझे। आंसर भी मैच हो गया, हो गया मैच। तो बिल्डिंग साइड में कितना आया निकल के? 18 लाख आ गया। एक बार रिकंस्ट्रक्शन बताओ अमाउंट क्या क्या आया, मैं रिकंस्ट्रक्शन अमाउंट बता देता हूँ। बताओ लाइबिलिटी साइड क्या क्या है। ओ sorry, debit side to machinery कितने का, टू स्टॉक 5 लाख और टू डेटर एक बीस और प्रीलिमिनरी एक्सपेंस कितने और टू पेटेंट 6 लाख, टू डिस्काउंट 250, टू सरप्लस 3275, ये ठीक है। बाइक फोर्टी, फोर्टी फाइव लाख नहीं, वो आई ए टी आएगा, यहाँ आई टी लिखना होगा। कितने?
एटीन, ये टोटल आ गया हमारा। अब बिल्डिंग यहाँ पे जो डिफरेंस निकल रहा है ना 18, और इस बिल्डिंग से आपको एक जर्नल एंट्री भी करना पड़ेगा, ठीक है, ये रहेगा हमारा। क्लियर, समझ में आया? तो ये वाली क्लास यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगली क्लास के अंदर मैं सरेंडर ऑफ शेयर्स और कुछ ऑनर्स के क्वेश्चन में देख के फिर मैं करा दूंगा, यानी ये कल नहीं परसों होगी क्लास, चैप्टर ख़त्म ये, ठीक है। ये चैप्टर परसों ख़त्म होगा, इसके बाद हम स्टार्ट करेंगे आपका सर डेबिट क्रेडिट। हाँ ऊपर डेबिट क्रेडिट है, ऊपर एक एंट्री बस इसके अंदर मेन क्या था आपका, एंट्री आना था रिकंस्ट्रक्शन टू बिल्डिंग, और जो कि आएगा 1895, जो आपको किताब में भी मिलेगा, लेकिन वैसे जनरली देखोगे तो समझ में नहीं आएगा, उस लाइन का मतलब यही है, ठीक है।